देखिए, जो मैं प्राइमा फसाई बात समझ पा रहा हूँ यहाँ पे, उसमें ये समझ में आ रहा है कि इसमें धांधली तो हुई है। मैं कन्विंस हूँ कि इसमें धांधली हुई है। इन बच्चों से बातचीत करने के बाद जिस तरीके के मार्किंग सिस्टम आए हैं और जो परीक्षा लेने की के तरीके हैं, इसमें सुप्रीम कोर्ट को तो कतई देरी नहीं करनी चाहिए। 8 जुलाई तो लंबा समय हो गया। अगर आप तुरंत रीटेस्ट कराते हैं, जैसे कि 2015 में हुआ था, 45 दिन का समय देते हैं, बच्चे फिर से तैयारी कर लेंगे। क्योंकि कुछ क्वेश्चन पेपर्स patna से भी लीक हुए, 13 लोग यहाँ गिरफ्तार होते हैं। हरियाणा में एक ही सेंटर से 8 बच्चों को 720 नंबर आते हैं, 719 नंबर भी आते हैं कई बच्चों को। ये हो ही नहीं सकता। अगर एक नेगेटिव मार्किंग होता है तो 715 या 16 आ सकता है, उसके आगे आप बढ़ नहीं सकते हैं। तो एक सबसे बड़ा डिस्क्रिपेंसी ये दिखता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो बच्चे पिछले बार 650 मार्क्स के आसपास जिनको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस मिल गए थे, और ये सब दूर दराज Bihar के ग्रामीण इलाके के बच्चे हैं और इनके माता-पिता बड़ी मेहनत से तपस्या करके, पेट काटकर, ज़मीन बेचकर और लोन लेकर कैसे कैसे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में पढ़ाते हैं, हम लोगों ने देखा है। हम लोग भी उस प्रोसेस से गुजरे हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में, हमने देखा है कि कैसे लोग पेट काट काट के आगे बढ़ते हैं। तो इन बच्चों पर क्या गुजर रहा होगा, इसीलिए मुझे लगता है कि एनटीए को कोई दुहाई नहीं देनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट को अविलंब इसमें कार्रवाई करके और इसमें एग्जाम को रिटेस्ट लेना चाहिए। हमारे साथ कुछ बच्चे मौजूद हैं, ये बताइए कि आप, आपकी क्या मांग है?
अ, सबसे पहले तो एक अ, हमारा री इवोल्यूशन करवाया जाए, उसके बाद अ, या तो फिर रीनीट करवाया जाए, क्योंकि अ, इस बड़े लेवल पे पेपर लीक हुआ है तो सिर्फ ये ग्रेस मार्किंग में जो 1600 बच्चों को ग्रेस मार्क्स मिले हैं, इससे इतना बड़ा चेंज नहीं आ सकता, क्योंकि मेरे मार्क्स जो हैं 639, इस पर पिछली बार दस हज़ार रैंक थी और इस बार चालीस हज़ार रैंक के आसपास चली गई है। तो इतना बड़ा फ्लक्चुएशन नहीं आता किसी भी एक साल में, तो इसीलिए सबसे पहले एक जांच होनी चाहिए अच्छे तरीके से और उसके बाद हमारे फेवर में कुछ न्याय होना चाहिए सुप्रीम कोर्ट से। आ, हाँ, होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए।
रिटेस्ट होना चाहिए। आप बताइए।
हाँ, हमारी भी यही मांग है कि या तो आप रीवैल्यूएट करिए, क्योंकि एक साल में इतना बड़ा गैप कभी नहीं हो सकता है, और नहीं तो हम सारे बच्चे री NEET देने के लिए तैयार हैं।
तैयार। आप?
जी हाँ सर, हम लोग जी हाँ सर, ये फोर्थ attempt six forty seven.
आप तो दो तीन बार दे चुके एग्जाम, आपका कितना मार्क्स आया? 647। तो आपको क्या उम्मीद थी 647 में क्या मिला?
Yes sir. Six forty seven में सर Bihar patna का अच्छा कॉलेज हो जाता मेरा, और जितना रैंक आ रहा है इस बार, उस बार उससे तो लग रहा है कि जनरल कैटेगरी से गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा भी नहीं।
नहीं मिलेगा। तो क्या चाहते हैं आप?
सर एक जांच कमेटी के गठन हो जिसमें मान्य लोग हों जो कि ढंग से जांच कर सके और या फिर अगर चीटिंग पकड़ी जाती है तो रीनीट हो।
चीटिंग तो है ही इसमें, मैं कन्विंस्ड हूँ कि इसमें चीटिंग है, बेईमानी हुई है, धांधली बड़े पैमाने पर हुई है। हमारे साथ टीचर्स भी मौजूद हैं गोल एजुकेशन सर्विस के। ये बताइए, आप इतने दिनों से कोचिंग करा रहे हैं, आपको क्या लगता है प्राइमा फसाई क्या लग रहा है इसमें?
सबसे बड़ी चीज़ है कि एनटीए का गठन और NEET का एग्ज़ाम जो लगातार कुछ वर्षों से लिया जा रहा था, तो हमेशा कहा जाता है कि NEET is very unpredictable exam. लेकिन ये भी माना जाता था कि जिस तरह से बच्चे मेहनत करके एग्ज़ाम दे रहे थे, इस बार वो संख्या लगभग 25 लाख बच्चों की थी और 25 लाख बच्चों ने जब एग्ज़ाम दिया तो जितनी मेहनत के साथ जिस तरह का मार्क्स उन्होंने गेन किया था, तो उम्मीद की जा रही थी कि इस बार बहुत सारे बच्चों को बहुत अच्छा मार्क्स मिला और बहुत अच्छे कॉलेज में वो जाने वाले हैं। लेकिन जब रिजल्ट जिस दिन एग्ज़ाम हुआ, एग्ज़ाम होने के दिन ही पेपर लीक आउट का मैटर आता है और पेपर लीक आउट होने के बाद भी एनटीए उसे एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि पेपर लीक आउट हुआ है। लेकिन लीक आउट होने के पूरे साक्ष्य और पूरे गवाह Bihar में मौजूद हैं। वो सारे जिन बच्चों ने, जिन्होंने भी, इन्होंने, जिन्होंने भी ये किया था, उन्होंने एक्सेप्ट किया कि हमने ऐसे ऐसे किया है और उसके बाद भी एनटीए उसे एक्सेप्ट करने के मूड में नहीं है। तो मुझे लगता है कि बहुत बड़ी बात है और इसे कहीं ना कहीं देखना चाहिए।
आप बताइए, आप क्या चाहते हैं?
मेरा कहना यही है कि जिस तरह से रैंक इन्फ्लेट हुआ है वो स्पष्ट दिखा रहा है कि इसमें सिर्फ ग्रेस मार्किंग का प्रॉब्लम नहीं है, इसमें पेपर लीक का प्रॉब्लम है। और पेपर लीक के थ्रू थोड़े स्टूडेंट नहीं बल्कि थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट इंटर करेंगे तभी इतना ज़्यादा रैंक का वेरिएशन आ सकता है। इसलिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है उसके विषय में तो एनटीए अभी तक चुप्पी साधी हुई है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम है पेपर लीक और उसकी जांच होनी चाहिए, रीटेस्ट।
रीटेस्ट होना चाहिए, इसमें तो समय बर्बाद कर रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने भी, मैंने सुना आज कि 8 जुलाई का वक्त दे दिया है सुप्रीम कोर्ट को, तो इसमें अविलंब, इसमें तो prima facie it looks like a case of forgery, cheating, fraudulent activities, इस पर तो एक्शन होना चाहिए तुरंत। बच्चों का भविष्य अधर में लटका दिया है, जो बच्चों के माता पिता जो हैं पेट काट कर पैसा भेजते हैं।
बिल्कुल सही है और यही सबसे बड़ा विडम्बना है कि बच्चे परेशान हैं, तनाव में हैं, अपनी बातें रख रहे हैं, लगातार बातें अपने रखी जा रही है सोशल मीडिया और आप लोगों के माध्यम से, लेकिन लेकिन सरकार तो सरकार अपनी जगह पे, एनटीए तो कोई भी जवाब नहीं दे रही है। सुप्रीम कोर्ट ने शायद इसे गंभीरता से नहीं लिया होगा, मैं क्वेश्चन नहीं उठा सकता हूँ, लेकिन हाँ बच्चों का तो क्वेश्चन ज़रूर सामने आ रहा है। संदेह के घेरे में सब कुछ आता है तो फिर वो परेशान होकर के ऐसे ही क्वेश्चन करते हैं, इतना लेट क्यों, आठ जुलाई क्यों, क्यों नहीं पहले, और फास्ट लेवल पे क्यों नहीं इसे फास्ट ट्रैक पे लिया जाए और काम किया जाए। क्योंकि एक बार काउंसलिंग अगर शुरू हो जाता है तो वैसे कंडीशन में इन लोगों का सबसे पहले मनोबल टूटेगा, आगे की तैयारी कैसे करेंगे। और जांच की प्रक्रिया जहां शुरू होती है तो शुरुआत तो होना चाहिए वो नौ दस अप्रैल का, जहाँ पे पोर्टल ओपन किया गया था, विंडो ओपन किया गया था फॉर्म भरने के लिए।
फॉर्म भरने के लिए।
अचानक ये दो दिन का जो फॉर्म भरा है, ऐसा तो मुझे मेरे नॉलेज, मेरे याद में नहीं है कि
आज तक कभी ऐसा हुआ है कि इकतीस मार्च को फॉर्म सबमिशन का डेट खत्म हो जाता है, उसके बाद फिर 9-10 अप्रैल के लिए दो दिन के लिए विंडो खोला जाता है फॉर्म भरने के लिए। इसका मतलब गोरख धंधा के लिए ही खोला गया था।
और जो भी रिजल्ट्स आए हैं ना, उनके सीरीज को एक बार मैच किया जाए, सब देख रहे हैं लोग, वो सीरीज भी बहुत अजीब सा है।
वो 9-10 अप्रैल वाले ही हैं।
मुझे लगता है ये तो जांच का विषय है, जब सामने आएगा तो मैं यही कह रहा हूँ कि जांच वहीं से शुरू होना चाहिए।
आप बताइए सुप्रीम कोर्ट से क्या आप अपील करना चाहेंगे?
सर जल्द से जल्द कुछ फैसला लें इस लीक के लीक के इस पर।
सुप्रीम कोर्ट से क्या अपील करेंगे आप?
कि हम लोग को जस्टिस दिया जाए और या तो आप रीवैल्यूएट करिए या तो आप फिर से NEET लीजिए।
सुप्रीम कोर्ट से आठ जुलाई को फिर से नेक्स्ट डेट दिया गया है।
सर नहीं, सबसे पहले तो उन पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों का जो दिया गया है, कितने कितने ग्रेस मार्किंग की गई है, उस पर पहले उनको लेना चाहिए एक्शन कि पहले उनका जो भी डाटा है वो प्रोवाइड करवाया जाए। क्योंकि सर अगर सौ बच्चों के जो दिया गया है शीट उसमें इतनी गड़बड़ी है तो आगे और बच्चों में कितनी गड़बड़ी होगी। तो इस पर सबसे पहले ध्यान देना चाहिए और उसके बाद एक अच्छी जांच करके और इस पर रीनीट या जो भी फैसला होगा।
आप बताइए।
हाँ, मेरा कहना यह है कि या तो कोई अच्छा एक्शन लिया जाए, री NEET करवाया जाए या पेपर इवैल्यूएट करवाया जाए।
सर रिज़ल्ट को रिपब्लिश किया जाए या फिर रीनीट हुआ जाए दोनों में से कोई एक।
री एग्जाम
Yes sir.
Sir मेरा कहना है कि जितना जल्दी हो सके इस पर मतलब जस्टिस हम लोग को मिलना चाहिए या तो हाँ तो इसीलिए मतलब जितना जल्दी हो सके उतना आठ जुलाई का डेट दिया गया तो पहले ही करना चाहिए।
सुप्रीम कोर्ट तो देरी कर रही है। आठ जुलाई कितना पहले कितना पहले करना चाहिए सुप्रीम कोर्ट को? आज तो 12 जून है, 8 जुलाई में बहुत समय है, आप लोग का पेशेंस लूज कर जाएंगे आप लोग, मुझे लगता है। क्या करना चाहिए?
सर सर इस पे कोई फास्ट एक्शन होना चाहिए बहुत जल्दी और हाँ सर।
तो इन बच्चों से बातचीत करने के बाद और जो बातें मुझे समझ में आई हैं, प्राइमा फेसाई ये केस पूरा फ्रॉड का लगता है और इसमें सुप्रीम कोर्ट को बिल्कुल इंटरवीन करना चाहिए। इन बच्चों को का पेशेंस को टेस्ट टेस्ट नहीं करना चाहिए। बच्चे हताश हैं, जो बच्चे दो साल से तैयारी कर रहे थे, हॉस्टल में रह के, लॉज में रह के, टिफ़िन डब्बा खा के, घर का खाना नहीं मिलता होगा, तो हर बच्चे जो है कठिनाई से गुजरते हैं और फिर वही प्रोसेस में फिर से आना इन लोगों के लिए बड़ी कष्टकारक होगा। या तो इसको <clears throat> एग्ज़ाम को कैंसिल कर दें, फिर से रीटेस्ट ले लें और सुप्रीम कोर्ट जो है इस पर जल्द से जल्द इस पर कोई ना कोई कार्रवाई करे। फिर से विपिन जी से बात करते हैं। विपिन जी,
आ, सर एक जो बातें आ रही है ना, एक बहुत बड़ा जो पार्ट है कि जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं नेक्स्ट ईयर के लिए, जो एलेवेंथ में है, जो ट्वेल्थ में है, नेक्स्ट ईयर जिन्हें दो दो हज़ार पच्चीस में जिन्हें एग्ज़ाम देना है, इनके मन में संशय है कि अगर 650 पे आज कुछ नहीं मिल रहा है, आगे क्या होगा और किस तरीके, क्या इसी तरीके से धांधली होगा कि क्या इसी तरीके से कोर्ट और सरकार एक्शन में रहेगी, तो फिर तैयारी करना उचित है ही अभी कि नहीं, यह संशय की स्थिति है। एक सजेशन हमारे तरफ से अगर आपके माध्यम से पहुंचे, बहुत सारे लोग सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं, मुझे लगता है कि दो फेज में अगर एग्ज़ाम लिया जाए, पहला फेज ऑब्जेक्टिव, दूसरा भी ऑब्जेक्टिव हो, पहली बार में पूरे 25 लाख बच्चों को अगर एक साथ लिया जाता है और उनमें से कोई चीटिंग करने वाला भी व्यक्ति को दूसरी बार बैठाया जाएगा और अपनी निगरानी में, स्ट्रांग निगरानी में अगर उसका टेस्ट लिया जाएगा तो चीटिंग बिल्कुल ना के बराबर होगा और दो बार दो बार क्वेश्चन पेपर आउट नहीं कर सकता हूँ।
मैं तो ये कहता हूँ कि जिन बच्चों को ग्रेस मार्क्स मिले हैं और जिन बच्चे, जो बच्चे टॉप किए हैं, 720 वाले जो एक सेंटर वाले हैं, उनकी व्यवस्था अलग की जाए, उन पर निगरानी रखी जाए और उन पर एक स्क्रूटनी करके तब पता चल जाएगा क्योंकि जो 720 लाने वाला बच्चा है वो 700 प्लस फिर से लाएगा। तो <laughs> तरीके अनेक हैं और इसको स्क्रूटनी करने के, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करके जल्द से जल्द इस समस्या का और इस पॉइजन और कैंसर का निदान करना चाहिए, न कि इन बच्चों को कटघरे में खड़ा खड़ा करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी उम्मीदें रहती हैं लोगों को। सुप्रीम कोर्ट ने एक से एक फैसले दिए हैं और सुप्रीम कोर्ट को इस पर जल्द से जल्द इस भारत के भविष्य को, इन जो बच्चे हैं इन पर इनको न्याय देना चाहिए। patna से वीडियो जर्नलिस्ट कुंदन के साथ प्रकाश सिंह, Republic Media Network के लिए।